नमस्कार दोस्तों सुआगर है आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 5N Pro पर कैमरा ब्लेक स्क्रीन प्रॉब्लेम फिक्स कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको कैमरा यूज़ करते हैं ब्लेक स्क्रीन प्रॉब्लेम फेस करना पर रहाे ब्लेक स्क्रीन का इशुआ आ रहा है तो उसको कैसे फिक्स करना है आज के इस वीडियो पर डोस्तों मैं आपको इसे के रिगार्डिंग पर solution बताने वाला हूँ अगर दोस्तों आपको भी इस तरह का कोई भी issue कोई भी problem है तो आप इस वीडियो को पूरा जरू देखेगा मैं आपको पूरा जो solution है वो show करके बताने वाला हूँ ठीक है कैसे करके आपको fix करने आपका camera black screen problem तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वे शुरू करते हैं वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके bell icon को click करें यही आप online पेसा कमाना चाते हैं तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या है अगर आपका camera black screen हो जाते है तो आप device को एक बार restart करके भी देख सकते है restart से काम बन जाता है तो ठीक है restart करने के बाद दोस्तों आप recent button पर click करें जितने भी application है उनको close करें उसके बाद दोस्तों चेक करके देखें आपका problem solve हो जाते है तो ठीक है नहीं होते तो आपको जाना होगा device के setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तों scroll down करें और apps पर जाए उसके बाद जाए manage app पर manage app पर जाने के बाद camera को open करें force stop करके इसको ok कीजिए उसके बाद जाए clear data पर clear all data कर दिजे और ok कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको A permission पर जाना है camera पर जाके आपको allow करना है microphone allow करना है storage उसके बाद telephone तो सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप device को एक बार restart कीजिए और उसके बाद दोस्तों check करके देखे कर जो सोफ़ेर उसको अपडेट करना परेगा ठीक है जैसे आप डिवाइस सोफ़ेर को अपडेट करोगे आपका केमरा ब्लेक स्क्रिन प्रॉब्लेम सौल्फ हो जाएगा चाहिए तो दोस्तों आप प्रिक्तुरी रिसेट के लिए भी जा सकते हैं लेकिन सोफ़ेर झाल झाल झाल